आज आमचे भारते जनता पक्षाचे आमधार पंकज भोहर जीन चा मद्दार संगा मदे काई विकास कामा ची उटगाटना आएद। आनि त्या साथी आज वर्दा ची दवरेवर अमे आऊद। भार्तिय जन्ता पक्षाचे वतिने आम्दारांचा विविद्ध मद्दार संगा मदे असंक्य विकास काम होता है क्या दिश्टिकरों तुन हाद आउराए आज सुनावनी होना रहे अपात्रादे संदरबाद नार्वेकरांगे प्रमाने ही सुनावनी होता है मला यवडे मी तुमाला विश्वासानी सांगू शोकतों क्या विदान सबेचे अद्देक्षा नार्वेकर जी अस्तिल हे फार एक्सपर्ट आशे काईदे तदना है आज इत्या ठाकरेला तेनी काईदा शिकावलेला है मनुन कोणी ही तनार काईदा शिकावलेला ची घरत ने आशामाई विश्वासानी सांगतों मनुन जे काई आज जा काई बैटा काई ते कोटा चा आयो जी नियो जी ताय जेवा तेकाई थोड़ा उशीर लागतों ते तेवा तेनचा और कुटला खालचा पाचरी ची टिका ठाकरे घटायी ची लोको करो थोते तेनचा एकंतरी राच्के इतियास काडतों ते आज नार्वेकरान केड़े जाओं सर्व सेवटी समोर बसाला लागते है मुनुन आमला विश्वास है कि काईदयाचा चौकटी मजे रहून आमचे हे सरकार 2024 परेंथ सक्षम और ताक्ति नी टिकनार चालनार आने 2024 निवोर नुकी मजे परत महा यूती ते सरकार यहनार मनोच जरांडे पाटलान ना काल भेकाला मुख्यम्तिर जानार तो मातरकाल मुख्यम्तिर ननी नाव जाता भाजप्त सुष्टम अन्ड़ गिलाउसा जरांडे पाटलान ची जी काई मागनी है ते आनुसार सरकार चर्चा करते है मारग काला प्रहत्न करते है जरांडे पाटलान तसा तला गाला अतला संगर्श करनारा कारे करता है में तेना खुब वर्षय पसुन अलोक तो, मुझून कुटलाई विशय चा अहंकार ते करनार नहीं, चवटी समाजाचा हीत काय है, समाजाला काय हुआ है, ये जरांगे पाटलाएंना चांगलाया पदेतिनी महीत असलाय मुळे, सरकार वरोबर योग्या पदेतिनी ते फाइदा होईल, ते त्या गुष्टी करनार, यहोड़ा विश्वास है, मनुन तेचात काय मागे पुड़े होनार नहीं पन नाकपुरादी याता, OBC संगटना जाय ते आकरम जाले लाय ते पन धरने मांडुद बसले लाय, तेंची पन मागनाय की सरकार ने लिखी आश्वास हुल लावगा, मी सगलाय समाजाच्या, सगलाय प्रमुकारना आनि सगलाय गटकारना सांगिन, ते हे महायूती चा सर गोष्टी देवने, आपन एकत्र मिलून, यहां आमचा मुख्यमंतरी आणि दोनी उपमुख्यमंतरी आनि वर विश्वास ठेवावा, कुटलाई समाजाला कुटली अडतन होनार नहीं, आणि प्रत्यक समाजाला बरोबर गेवन आमचा सरकार तेना न्याय देल, यहोड़ तुम्ही महाईती गेतली ता तेचा मदे तुम्हाला विरोधी पक्षाचे उबाटाचे लोक, तेना समर्थन करनारे काही जेश्ट पत्रकार आये, तेन्चे सगलेंची तुम्हाला पुरावे भेट्टील, यह फार नियोजित पद्धितिने, आमचा देवेंद्र फणनव जीना टार्गेट करना चाहा कारेकरम शुरू आये, बाकी काही नाई, मनु शगला समाजाचे चा सांगिन के तुम्ही तम्ही तम्हाला भगनार थोड़ा सयम्त हो आनि सरकार वरोधी शुरू देवा काल रोहित पवर नाश्पूर दोड़यावर की उती, तेननी मुस्क्यमंत्री चा वायरेल वड़ी तिका चिलिया, आरक्षन देवर मराटा समान देखे से पन्नास्ता की जी मरादा वड़वायला पाजी, तैसको केंद्रा सोगत बूलला पाजी, मातर राज्यात लोइस पी थोड़ा आत्ता जांडयाचा भाहर आलेले, थोड़ा जग पाव अनुभाव घ्यावा, पहले टम चे आमदार आये, अजुन परेन, तैंचाज प्रनिती शिंदे ताईनी, तेचे बदल काय बोललेले, थोड़ा तेनी लक्षग आला हो, आनी थोड़ा नाकपूर, विदर् थोड़ा कर्जत मदे लक्षग आतला ना, तर माजी आमदार लिनाची वेड अनार नाई, मुनुन ये मोटे-मोटे सल्ले देना प्रेक्षा ना, थोड़ा कर्जत जांड़ा मदे थोड़ा लक्षग दिला, तो थोड़ा आमदार की तरी रहेल ना, तर 24 लाव आन्दे होना संहे रहें प्रेक्षग आतला फ्याद करातों। मुक्का मोर्चा ची काटूं तेनी चापले उद्धव ठकरे चा आदेश आवर सम्झून गया मनु तेला मराटा समाजा चा बदल बोलने ता अधिकारत है नहीं है मनु देवा तो जालनाला त्या उपोष्णाकडे गेला मराटा समाजा चा लोकानी तेला बोलाला पन दिला न पाटनकर काडा चा अर्थ योड़ा चाए कि पाटनकरांचा नावा नी जे काई तेन्चा मुक्यमंत्री आणि तेन्चा आउती बोलती चा लोकानी गेला सरकार है पाटनकरांचा सरकार होतो ठकरे सरकार नहोतो पाटनकराला चा हीत बगनाराथ गेले ठकरे सरकार चेला मन् मुनुन पाटनकर काड़ा जा दिऊशी उद्धाव ठाकरे ला पादला दाईल तो उद्धाव ठाकरे मातोश्री तो पन भाईर एनार नाई करें का पाटनकर ला संबालाता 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 तेचे नाके नुद धाले और हाता तुन सरकार निशटल जोड़े काजी पाटन करांची गेतली, जोड़ी काजी सरदेशाईची गेतली, जोड़ीत काजी थोड़ी आपले आमदाराची गेतली असती, तर एकना शिंदेन ना स्वता वेगली भूमी का घेणाईची गरनात पडली नसती. उद्धाव ठाक्रे वरानवार देवंदर खड़ें सर खालची पाटन करांची गरतांची गेतली. भाजब आक्रम को यहां सब प्रदेशाद देशादेशादेशे में? युद्धू ठक्रे जातील झाथास करनें लिकल्शारी आट सब्सक्राइए तो कुटे उट्टो किती बस्तो किती उटू शक्तो मजे पाया वरा बाकी काया चुकी जो समझू नगा उन्हें या शगला गोष्टी आमाला महाईती आसला मळे तेनी जासता बड़बड अगर आमचा देवेंदर जीन बद्दल केला तो रोज कपड़े फाडनाय चे यहोड आना परेन आले लियाए कि जा डियमके नी सातेत्ता नी सनातन धर्मा चा बद्दल टिका जे करता है हिंदु धर्मा वर जे आक्रमान मंजे विरोधात बोलता है ते आज डियमके चा अभिदंदना चा प्रस्ताओ और ठराओ काल विरोधी पक्षय चा बईटी के मधे घेटला गेला मंजे भाईर डियमके टिका कराइची आनी तेंचा इंडिया आलायंस चा बईटी की मधे अगर जे लोक सनातन धर्मा वर टिका करता है तेंचे अगर अभिनदने चे ठराव होत अस्तिल तर मग हे इंडिया अलायंस नेमका कशा सटी बनला हे तेंचे चहराश पस्तो होता है मनज़े उजया हे अलायंस फक्त सनातन धर्मा और हिंदू धर्मा चे विरोधत लड़ने साटी और हिंदू धर्मा संपौने साटी यह अलायंस तैयर धाले लाए यह चाता चितरस पस्तो होता है कल के इंडिया के बैठक में कल के इंडिया की बैठक जो अशरतपौर साब के घर पे हुई हमारे पास इंफोरमेशन आया है कि वह इंडिया इंडिया के बैठक में विरुदी पक्षे के विपक्ष के बैटक में DMK के जो पार्टी लीडर है जो पिछले कई हफ्तों से सनातन धर्मक के विरुद, हिंदू धर्मक के विरुद, जो उनको डेंग्यू, मलेरिया, रेड्स बोलने का काम कर रहे हैं, उनका कल अभिनंदन का ठराव या प्रस्ताव रखा गया और उसको मानने किया गया, इसका यही अर्थ होता है कि जो आलाइंज बना है, वो हिंदू धर्मक के खिलाफ बना है, सनातन धर्मक को खतम करने के लिए बना है, इस ऐसे लोगों को देश की जनता स्विकारिगी क्या, जिस देश में 90 टक का हिंदू रहते हैं, य इस हिंदू राष्ट्र में जो हिंदू धर्मक को ही खतम करने वाले लोग है, और उनको अगर अभिनंदन किया जा रहा है, उनकी अगर प्रशंसा की जारी है, तो ऐसे लोगों को देश की जनता स्विकारिगी क्या, यह प्रश्ट मुझे आज के आपके माद्यम से देश को पूछना है, चुनाओं में इसका कुछ असर होगा, ऐसा लगता आपको, जो देश में 90 परशन हिंदू रहते हैं, और उनको ही खतम करने की बात होती है, मतलब हिटलर ने जो जर्मनी में किया, वही यह इंडिया लाइंस हमारे देश में करने की कोशिश कर रहे है, जिस तर ABP माजा, उगडा डोले, बगा नीट